हेलो वीवर्स, आज की वीडियो में हम शून्य वाली संख्या का घटाना सीखेंगे। तो इसके लिए हमने संख्या ली नब्बे और इसमें से हम घटाएंगे चौवन को। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये जो हमारा इकाई का अंक से शुरू करते हैं। तो ऊपर हमारा जीरो है और नीचे हमारा चार है। तो हम क्या करेंगे, जीरो में से चार को घटाएंगे। तो चूंकि जीरो हमारा क्या है, चार से कम है, तो जब चार से कम है तो क्या होगा, घटाना संभव नहीं है। तो उस स्थिति में हम क्या करते हैं, बगल वाले अंक से एक अंक उधार लेते हैं। तो यहाँ ध्यान दे से देखिएगा कि जब हम उधार लेते हैं तो चूंकि हम दहाई से एक अंक उधार लेते हैं, तो जब हम एक अंक उधार लेते हैं तो वह इकाई में आके कितने के बराबर हो जाता है, दस के बराबर। क्यों? क्योंकि जब हमारी दस इकाई मिलती है तब हमारी एक दहाई बनती है। इसलिए जब हम एक अंक लेते हैं तो वह दहाई जो है इकाई में आकर दस के बराबर हो जाती है। इसलिए यहाँ हम एक मिलने के बाद इसका मान क्या हो जाएगा, दस। तो हम दस में से अब क्या घटाएंगे, चार घटाएंगे। तो जब हम दस में से चार घटाते हैं तो हमें क्या मिलता है, छः। तो हम यहाँ क्या लिख देंगे, छः। इसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ से हमने एक अंक हासिल या उधार दिया था। तो एक अंक उधार देने की वजह से नौ में से एक अंक क्या हो गया, कम हो गया। तो यहाँ कितना हो गया, एक अंक कम होकर के आठ हो गया। तो अब हम आठ में से पाँच को घटाएंगे। तो जब हम आठ में से पाँच घटाते हैं तो हमें क्या मिलता है, तीन। तो हम यहाँ क्या लिख देते हैं, तीन। तो इस प्रकार नब्बे में से चौवन घटाने के बाद हमारा उत्तर क्या आया, छत्तीस। आइए एक और शून्य वाली संख्या का घटाना देखते हैं। अब हम जो है आठ हजार सत्तर में से घटाएंगे दो हजार सात सौ बासठ। तो सबसे पहले हम इकाई अंक से शुरू करते हैं, यानी कि जीरो में से दो घटा देते हैं। तो यहाँ भी हम देखेंगे कि जीरो क्या है हमारा, दो से कम है, तो घटाव नहीं होगा। तो हम क्या करेंगे, बगल वाले इकाई से एक अंक हासिल लेंगे। तो हमने पहले ही बताया कि बगल से हम भले ही एक अंक ले, लेकिन वह किसके बराबर होता है, दस के। इसीलिए हम क्या करते हैं, यहाँ हम जीरो के स्थान पे एक न मान करके हम यहाँ इसको दस मानते हैं। जब इसे एक अंक मिलेगा तो यह दस के बराबर होगा। तो अब हम दस में से दो को घटाएंगे। तो जब हम दस में से दो घटाते हैं तो हमें क्या मिलता है? आठ। तो हम यहाँ इकाई पे क्या लिख देंगे? आठ। अब यहाँ चूंकि हमने सात में से एक अंक उधार दिया था तो अब हमारा सात में से एक अंक कम हो गया। तो जब सात में से एक अंक कम हो जाएगा तो कितना हो जाएगा? छः। तो अब हम ऊपर वाले छः में से नीचे वाले छः को घटाएंगे। तो जब हम छः में से छः को घटाते हैं तो हमें क्या मिलता है? शून्य। तो अब हम यहाँ क्या लिख देंगे? शून्य। इसके बाद अब हम ये सैकड़ा के अंक को देखते हैं। तो यहाँ हमारा फिर जीरो में से सात घटाना है। तो हम क्या करते हैं कि घटाना संभव नहीं होने की वजह से बगल वाले अंक यानी कि हजार से एक अंक उधार लेते हैं। तो ठीक वैसे ही जब हम हजार में से एक अंक सैकड़ा को देते हैं तो यह भी दस के बराबर होता है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ दस में से सात को घटाएंगे। तो जब हम दस में से सात घटाते हैं तो हमें क्या मिलता है? तीन। तो हम यहाँ क्या लिख देंगे? तीन। इसके बाद अब हम यहाँ देखें तो यहाँ जो हमारा आठ है, यहाँ आठ से एक अंक कम हो गया क्योंकि हमने इसे एक अंक हासिल दिया था। तो अब यहाँ आठ जगह पे हम क्या ले लेंगे? सात। आठ से एक अंक कम सात हो गया। तो अब हम सात में से दो को घटाएंगे। तो जब हम सात में से दो को घटाते हैं तो हमें क्या मिलता है? पाँच। तो हम यहाँ नीचे क्या लिख देंगे? पाँच। तो इस प्रकार आठ हजार सत्तर में से दो हजार सात सौ बासठ को घटाने के बाद हमारा उत्तर क्या आया? पाँच हजार तीन सौ आठ। आइए एक अंतिम और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न को देखते हैं। अब हमें चालीस हजार पाँच में से घटाना है पंद्रह हजार तीन सौ अट्ठारह। तो इस प्रश्न को आप बिल्कुल ध्यान से देखिएगा क्योंकि अक्सर इस तरह के प्रश्नों में आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो हम सबसे पहले अगर देखें तो यहाँ हमारा ऊपर पाँच है इकाई के स्थान पे और नीचे आठ है। तो यहाँ पाँच क्या है हमारा? आठ से कम है तो क्या होगा, घटाना संभव नहीं होगा। तो हम क्या करते हैं, बगल वाले अंक से हासिल लेते हैं। लेकिन यहाँ हम देखें तो जीरो है तो जीरो से इसे कुछ मिलेगा नहीं, तो अब क्या करेगा, ये जीरो बगल वाले से उधार लेगा। लेकिन यहाँ भी जीरो है तो हम क्या करेंगे, अब फिर बगल वाले से उधार लेंगे, तो यहाँ भी जीरो है, तो अब क्या करेंगे हम उसके बगल वाले अंक यानी कि चार में से एक अंक उधार लेंगे। तो जब हम चार में से एक अंक उधार लेंगे तो क्या होगा, चार में से एक अंक कम हो जाएगा और यहाँ कितना हो जाएगा, तीन, और यहाँ जो एक अंक इसको मिल जाएगा तो कितना हो जाएगा, दस। लेकिन इसको अपने में से एक अंक इसे भी देना है बगल वाले को, जो कि सैकड़ा का अंक है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, दस तो इसके पास हजार के पास हो गया, लेकिन एक अंक उधार देने की वजह से अब यहाँ इसके पास कितना हो जाएगा, नौ। तो यहाँ हम क्या लिख देते हैं, नौ। अब चूंकि यहाँ हजार के पास भी, सॉरी सैकड़ा के पास भी एक मिलने की वजह से ये दस के बराबर हो गया, लेकिन चूंकि इसे अभी दहाई को एक अंक देना है तो यह अपने में से एक अंक दे देगा और इसके पास कितना हो जाएगा, नौ। तो हम यहाँ क्या लिख देते हैं, सैकड़ा के स्थान पे नौ। अब इसके पास कितना हो गया, दहाई के पास दस हो गया। अब यहाँ हम देखें कि चूंकि इसको इकाई को भी एक अंक उधार देना है तो क्या करेगा, ये अपने में से एक अंक जब इसे देगा तो यहाँ एक अंक कम होकर के दहाई के पास कितना हो जाएगा, नौ। तो हम दहाई के स्थान पे भी क्या लिख लेते हैं, नौ। अब चूंकि यहाँ इसे इकाई को दहाई में से एक अंक मिल गया है, तो जैसा कि हम पहले भी जानते हैं कि एक दहाई दस इकाई के बराबर होता है, तो जब इसे एक अंक मिलेगा तो ये दस के बराबर हो जाएगा और पाँच इसके पास पहले से ही है, यानी कि यहाँ इकाई के पास कितना मान है, पंद्रह। तो अब हम क्या करेंगे कि पंद्रह में से आठ को घटाएंगे। तो जब हम पंद्रह में से आठ को घटाते हैं तो हमें क्या मिलता है, सात। तो इस सात को हम कहाँ लिखते हैं, इकाई के स्थान पे। अब दहाई के अंक को देखते हैं, तो अब दहाई पे यहाँ नया मान नौ है, तो हम नौ में से क्या घटाएंगे, एक को। तो जब हम नौ में से एक घटाते हैं तो हमें क्या मिलता है, आठ। तो हम यहाँ नीचे क्या लिख देंगे, आठ। उसके बाद अब हम सैकड़ा के अंक को घटाएंगे, तो सैकड़ा के अब नए अंक का मान कितना है, नौ।
तो अब हम नौ में से तीन घटाएंगे। तो जब हम नौ में से तीन घटाते हैं तो हमें क्या मिलता है? छः। तो हम यहाँ सैकड़ा के स्थान पे क्या लिख देते हैं? छः। इसके बाद हम हजार के अंक को घटाते हैं। तो यहाँ हजार का नया मान ऊपर हमारा क्या आया था? नौ। अब इसमें से हम घटाएंगे पाँच। तो नौ में से जब हम पाँच घटाते हैं तो हमें क्या मिलता है? चार। तो हम यहाँ नीचे क्या लिख देंगे? चार। इसके बाद हम जो दस हजार का जो अंक है या मान है वह कितना है? नया तीन, और नीचे हमारा एक घटाना है। तो जब हम तीन में से एक घटाते हैं तो हमें क्या मिलता है? दो। तो हम यहाँ नीचे क्या लिख देंगे? दो। तो इस प्रकार चालीस हजार पाँच में से पंद्रह हजार तीन सौ अट्ठारह घटाने के बाद हमारा उत्तर क्या आया? चौबीस हजार छः सौ सतासी। तो इस प्रकार हम जीरो वाली संख्याओं को घटाते हैं। बाकी ये एक अभ्यास प्रश्न है, इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दें, जिसमें आपको पाँच हजार तीन में से घटाना है दो हजार पाँच सौ छियालीस को, और इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना है। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना भूलें। मिलते हैं ऐसे ही ज्ञानवर्धक अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।